कि राश्परती द्रौपदी मुर्मू का यहाँ पर ना आना ये साबित करता है कि उन्हें खत्रा लग रहा है कि कहीं उनकी कुर्सी ना छिन जाए, कहीं वो भी सत्ता से बाहर ना हो जाए, यहाँ पर मोदी सरकार अभी मौजूदगी में है, मजबूती में है, तो वो यहाँ पर कुछ भी कर सकती है, इसी का खत्रा ओंबिला को भी सता रहा है, जबी तो संसत की कारवाई वार बर्स थगित कर दी जाती है, जब जेपीसी की जांच की मांग उठाई जाती है, तो यहाँ पर एक एक करके खुलता हुआ नजर आ रहा है, सारे पेज खुल रहे हैं, कि य पोदी सरकार का सबसे बड़ा जूट भी पकड़ा जाएगा, क्या राश्कुपती दुरूपती मुर्मू राहुल गांधी की समर्थन में उतरेंगी, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो राहुल गांधी की संसत की सदस्ता अभी तक बापस नहीं हुई है, यह कहा जा रह है कि राहुल गांधी के पास जो तीन विकल्प हैं, उसमें से एक विकल्प को अपना सकते हैं, पहला विकल्प यह है कि क्या राहुल गांधी पूरी विपक्ष के साथ राश्चुपती दुरूपती मुर्मू के पास पहुँचेंगे, दूसरा विकल्प यह है कि क्या यहा स्वागत है आपका SPN 9 News में दरशको आपको बता दे कि यहाँ पर राहूल गांधी को लेकर एक के बाद एक बड़े निता का समर्थन मिल रहा है और यह कहा जा रहा है कि 2024 के पहले पहले राहूल गांधी को जो है उनकी सांसदी बापस दिला देंगे नहीं तो आने वाले वक् विकल्प होते हुए भी इस्तिमाल नहीं कर रहा है क्या राहूल गांधी को सिर्फ कोट से ही भरोसा नहीं है राहूल गांधी को खुट से भी भरोसा है कि जो उन्होंने किया है वो कुछ गलत नहीं किया है मोडी सरनेम को लेकर जो हमला किया जाता है और उनकी संसद सदसेता चली जाती है ये साबित करता है कि मामला इतना बड़ा नहीं था लेकिन राहुल गांदी को संसद में नहीं बोलने देना है इसलिए ये मामला बड़ा बन जाता है जिसके तहट आप देखेंगे कि सूरत कोट में डेट दे दी जाती है कि राहुल गांधी 20 अप्रेल को अब सुनवाई के दौरान पेश हो सकेंगे लेकिन यहाँ पर साफ तहर पर जाहिर होता है कि राहुल गांधी को आखिर कार सूरत कोट फैसला सुनाता हुआ नजर क्यों नहीं आरा अगर दूद का दूद पानी का पानी हो जाता है यानि कि अगर राहुल गांधी को सूरत कोट दोसी करार देता है तो वहाँ पर सजा सु तो ऐसे में राहूल गांधी के पास विकल्प चुनने का ऑप्शन बच जाएगा कि अब राहूल गांधी सुप्रीम कोट का रुक कर सकते हैं राहूल गांधी राश्पदी दौपदी मुर्मु का रुक कर सकते हैं और यहां पर ओम बिल्ला की खिलाब भी आविश्वास पु अगर सुरत कोट से यहाँ पर राहुल गांदी को राहत नहीं मिलती है तो क्या राहुल गांदी को सांसदी नहीं मिल पाई कि यह पहला सवाल रहेगा दूसरा सवाल यह रहेगा कि सुशील मोदी ने अभी पटना कोट में उनके खिलाब आज का दायर कर दी है अगर सुरत कोट से जो है रहात मिल जाती तो क्या पटना कोट में फस जाएंगे देखिए फसाने की तो कोशिश की जा रही है कि शुशील मोदी ने भी अब पटना में याचिका दाखिल कर दिये जब कि कोई भी मतलम नहीं बनता है शुशील मोदी का जब राहुल गांधी मो पटना कोट में शुशील मोदी याचिका दायर करते हैं तो ऐसे में आपने बकू भी कहा कि अगर राहुल गांधी की संसर सदसिता वापस नहीं आती है तो क्या राहुल गांधी फस जाएंगे जिया भिलकुल फस्ते वे दिखाए देंगे क्योंकि ना तो चुनाव लड़ ऐसे में उनका स्दित वकाही ना कहीं खत्म ही हो जाएगा तो किया बीजेपी की साजिश है की राहुल गांधी का सत्तों खत्म करना है क्योंकि केमरीस से लटे दिल्ली पुलिस पहुच जाती है इसकी बाद सूरत कोट का फैसला आ जाता है घर चिन लिया जाता है इसकी ब यहां पर बात की जाए भारती जंता पार्टी की तो ऐसे मंत्री सांसत मौजूद है जो ऐसे बयान देते हैं उनकी तो बहुत पहले ही संसत सदसिता रद हो जानी चाहिए थी लेकिन रद होती हुई नजर नहीं आती है क्योंकि वो सत्ता पक्ष में है अगर आप सत्ता की बूती में है तो आपके खिलाफ कोई भी आरोप तै नहीं हो सकते हैं तो ऐसे में राहूल गांदी ने सच बोला था लेकिन वो सच के तहत भारती जंता पार्टी को मिर्ची लग जाती है जिसके तहत आप देखेंगे कि राहूल गांदी को यहां पर आयोग्य गोशित कर द जो मुद्दा उठाया था और जो मुद्दा अभी भी उठा रहे हैं अडानी मुद्दा वह वाकिए यहां पर खुलता हुआ नजर आएगा राहूल गांदी लगाता रही है कि भारत देश में लोकतंदर की हत्या की जा रही है ताना शाही बढ़ रही है गरीबों की नहीं सुनी जा रही है महंगाई तमाम मुद्दो पर जो है राहूल गांदी बोलती रहते हैं केंब्रिज पहुंची तो उन्होंने यही बात कही थी कि भारत देश में लोकतंदर की हत्या की जा रही है क्या सच में लोकतंदर पर सवाल खड़े करना ठीक है देखिए लोकतंदर अधिकारों को चीना जा रहा है जब आपको बोलने की ही अजादी नहीं है तो आप कैसे कह सकते हैं कि लोकतंदर अभी भारत में जिन्दा है यहां पर तानष शाही बढ़ती हुई दिखाई दे रही है जंता की अवास को नहीं सुना जाता विपक्ष की अवास को दबाया जाता है संसध में सका हुधारन पेश किया जाता है कि किस दरीके से Миालीक अधिकारों का हनन हो रहा है तो यहां पर लोगतंत्र कोश्व का यहां पर ना आना यहां चाहिए कि से बाहर ना हो जाए यहां पर मोदी सरकार अभी मौजूदगी में है, मजबूती में है, तो वह यहां पर कुछ भी कर सकती है, इसी का खत्रा ओम बिल्ला को भी सता रहा है, जबी तो संसत की कारवाई वार बर्स थगित कर दी जाती है जब JPC की जांच की मांग उठाई जाती है तो यहाँ पर एक एक करके खुलता हुआ नजर आ रहे हैं सारे पेज खुल रहे हैं कि यहाँ पर मोदी सरकार की वज़ा से यह सब चीजे बोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं जिसमें शामिल हो जाते हैं राश्पती द्रौपदी मुर्मों यहाँ पर अगर वो समर्थन कर देती है राहुल गांधी का तो सब कुछ किलियर हो जाएगा राहुल गांधी का रास्ता भी साफ हो जाएगा और मोदी सरकार का सबसे बड़ा जूट भी पकड़ा जाएगा लेकिन जूट यहाँ पर एक तरीके से दिखाया जा रहा है कि आने वाले चुनाव को देखते वे अभी महौल को शांत किया जाए अभी जो अडानी मुद्दा उठाया जा रहा है उसे दबाया जाए ताकि भारते जंता पार्टी चुनाव जीज जाए ज़रूरत है विपक्ष एक जुट हो रहा है तो राहूल गांदी यहाँ पर आभिश्ट्रास प्रस्ताव पारत क्यों नहीं करते हैं जबकि कई बार ओम बिला पर आपने सवाल खड़े कियें जैराम रभीस ने सवाल खड़े कियें रंधावा ने सवाल खड़े कियें यहां पर पक्षपात हो रहा है यहां पर विपक्ष के खिलाफ मोदी सरकार ओम बिला और लोग सभा से लेकर राज्य सभा में यह सारी चर्चाएं देखी जा रही है कि जब विपक्ष कुछ बोलना चाहता है राहूल गांदी के समर्थन में देखा जाता है तो उनकी आवा का द्वार खट खट आते हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं दर्श को आप बताईए कि राहूल गांदी की संसत की सदस्ता आखर बापस आएगी कैसी कमेंट बॉक्स में बताएं आज के लिए सिर्फ इतना ही देखते रहिए SPN 9 NEWS